अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। सो 2024 का गर्मी आने वाली है, तो गर्मी के लिए हम सबसे पहले ही तैयारी कर रखे हैं। सो आप लोग मेरे चैनल को पूरा देखिएगा, समझ में आ जाएगा हम बनाने वाले क्या है। और गर्मी का ये रेसिपी है, बिल्कुल झटपट और इजी, जो अपने घर में मिल जाता है आमतौर पे, उसी से हम बना रहे हैं ये रेसिपी, जिससे हम गर्मी का एंजॉय करेंगे और दिल को सुकून पहुंचाएंगे ये रेसिपी का एंजॉय करके। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। आप लोग बने रहिए मेरे चैनल पे। चैनल का नाम है Ruhi All Rounder. सो देखिए हम बना रहे हैं ये साबूदाना से रेसिपी, जो कि बिल्कुल इजी है। आप लोग सोचिएगा नहीं, मेरे चैनल पे बने रहिएगा और मेरे चैनल को झटपट लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। सो हम साबूदाना को अच्छे से तीन से चार धो लिए हैं। अब हम इसे साइड में रख देंगे और हम जो इसमें डालने वाले हैं वो है जेली। सो जेली का ये पाउच हम बाज़ार से ले आए हैं। नॉर्मल सा ये जेली है, बाज़ार में मिल जाएगा। जेली का नाम है मिल्क जेली और ये फ्लेवर है पिस्ता का, पिस्ता फ्लेवर में है। तो ये चम्मच से देखिएगा तो छोटी चम्मच से दो चम्मच हो जाएगी। तो हम फाड़ के इसमें डाल दिए और इसे भी हम साइड में रख लेंगे। हम जो बना रहे हैं, आप लोग सोचते होंगे हम बना क्या रहे हैं। सो ये रेसिपी हम आम जुबान में अपने भाषा में हम बोलेंगे तो faluda ही बोल सकते हैं। सो faluda आप बोल सकते हैं। ये रेसिपी आप गर्मी में भी इंजॉय कर सकते हैं और ठंडी में भी इंजॉय सक, कर सकते हैं। ठंडी में आप ठंड गरम गरम खाइएगा और गर्मी में आप इसमें आइस डाल दीजिए और फ्रीज़र में रख दीजिएगा तो ठंडा ठंडा भी आप खा सकते हैं, आइसक्रीम के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही झटपट ये रेसिपी बन जाने वाली है और बहुत ही टेस्टी यम्मी। सो हम आपको बता नहीं सकते हैं, आप लोग मेरे चैनल पे बने रहिए और इस वीडियो को खास करके पूरा देखिएगा तो समझ में आ जाएगा। हम पतीली में पानी दे दिए थे, दो गिलास पानी भर भर के डाल दिए थे, लगभग वेट में देखिएगा तो आधा लीटर पानी हम डाल दिए थे। इसमें हम धुआ हुआ साबूदाना डाल दिए हैं और इसे पाँच मिनट तक हम पकने देंगे। मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट तक हम पकने देंगे और इसे हम कंटिन्यू चलाते जाएंगे। सो इस तरह से चलाते जाएंगे। देखिए चलाए हम और बिल्कुल ये खिला खिला सा साबूदाना है। हम इसे अब छान लेंगे। तो इस तरह से छानना है आपको भी। हम ये faluda recipe बनाने के लिए ना साबूदाना हम ले लिए हैं बारीक वाला, और ये साबूदाना डेढ़ सौ ग्राम है। तो देखिए ये मैं पूरी अच्छी तरह से छान ली हूँ सारा साबूदाना को और इसे मैं साइड में रख दूँगी। और इसे मैं अभी कुछ साबूदाना को कुछ भी नहीं करूँगी, इस तरह से मैं इसे फैला के साइड में रख दूँगी। अब फिर दूसरी बार हम पतीली को गैस पे रख दिए हैं। इसमें हम पानी डाल देंगे, ये प्याला से दो प्याला। सो हम दो प्याला नहीं डाले थे, हम एक ही प्याला डाले। हम सोचे थोड़ा सा ही हमको बनाना है, लेकिन नहीं, ये हम कुछ गलती कर दिए थे जल्दी जल्दी में। सो आप लोग के साथ ही अपना गलती भी शेयर ज़रूर करूँगी ताकि इस तरह का गलती आप लोग ना करें। तो ये गलती मैंने क्या की थी, सबसे पहले ये जो जेली पाउडर है इसे मैं ठंडा पानी के साथ मिक्स करके रख, रखती तो बहुत अच्छा सा ये बनता जेली, लेकिन मैंने पाउडर गर्म पानी में डायरेक्ट डाल दी थी, तो इसलिए ये गांठ बन गया है और पानी थोड़ा सा कम हो गया था, तो इसमें मैं एक प्याला और पानी डाल दी हूँ और इसे फुल फ्लेम पे उबाली। उबालने के बाद जो भी गांठ आया था, देख सकते हैं आप, ये गांठ को हम अच्छे से कच्ची से तोड़ लिए हैं। तो पूरा तो नहीं टूटा, कोई बात नहीं, ये जो गलती हम किए हैं, गलती हम किए हैं तो सुधारना भी मेरा ही काम है, है कि नहीं। चलिए तो गलती को सुधारते हैं। गलती सुधारने के लिए हम क्या करेंगे, इस तरह का छन्ना से हम पूरा जेली को छान लेंगे और ये जेली में जो छन्ना में जो जेली है इसे हम साइड में एक साइड में रख लेंगे। तो देखिए जेली को हम साइड में रख दिए हैं ठंडा होने के लिए। मैं पतीली को फिर से गैस पे रख दी और इसमें डाल दी दो कप दूध। ये दो दूध को वेट कीजिएगा तो ये तीन पाव मतलब सात ग्राम, सात सौ ग्राम के आसपास हो जाएगा। सात सौ ग्राम से ज़्यादा ही होगा। इसमें मैं चीनी डाल दी दो सौ ग्राम, ज़्यादा नहीं डालना। आपको अगर मीठा ज़्यादा पसंद है तो मीठा खा सकते हैं। मैं ढाई सौ ग्राम चीनी ली थी, लेकिन मैं दो सौ ग्राम ही डाली, पचास ग्राम बचा ली थी। तो अब जब तक दूध उबल रहा है, जब तक हम दूध में जो डालेंगे ये कस्टर्ड पाउडर, तो इसको मैं सबसे पहले ठंडा पानी में मिक्स करूँगी। इसी तरह से जेली पाउडर भी मुझे मिक्स करना चाहिए था, लेकिन से तो गलती हो हो चुका है। आप ऐसी गलती बिल्कुल नहीं कीजिएगा और कस्टर्ड को भी ऐसे ही दूध में नहीं डाला कीजिएगा, इस तरह से ठंडा पानी में मिक्स कर लीजिएगा। तो कुछ गलती करके सीखने के लिए मिलता है। सो हमको मालूम था जेली को पानी में मिक्स करना है, लेकिन हमने मिक्स नहीं किया था। आप लोग को भी बताना था क्योंकि सबको पता नहीं होता है, जल्दी जल्दी में ऐसा कर सकते हैं। तो खैर आज हम जल्दी जल्दी में ही हमसे ऐसा गलती हुआ है, कोई बात नहीं, आप लोग इग्नोर कर लीजिएगा, वीडियो का एंजॉय ज़रूर कीजिएगा। सो देखिए अब हम साबूदाना को इस दूध में डाल देंगे। तो देख सकते हैं साबूदाना कैसा एक जगह जम चुका है। तो उसके लिए हम क्या किए हैं, ये पूरा साबूदाना हम कैसे खिला खिला बनाए हैं हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले हम ले गए बेसिन के पास और इसी छन्ना में ही साबूदाना को हम अच्छे से ठंडा पानी से धो लिए। तो मेरा साबूदाना पूरी तरह से खिला खिला हो चुका था। तो हम डाल दिए दूध में। अब हम इसमें डाल देंगे कस्टर्ड, जो कि हम पानी के साथ मिक्स कर रखे थे। आप चाहे तो ठंडा दूध है तो ठंडा दूध से भी आप मिक्स कर सकते थे कस्टर्ड को। तो हम पानी के साथ ही मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें हम दो उबाल आने देंगे, बिल्कुल फुल फ्लेम पे हम उबाल आने देंगे और कंटिन्यू हाथ से चलाते जाएंगे। तो देख सकते हैं आप किस तरह से मेरा ये sabudana ka faluda झटपट सा बनके तैयार है और बिल्कुल यम्मी और लजीज रेसिपी है ये। इसका एंजॉय आप ज़रूर कीजिएगा, इस गर्मी में ज़रूर बनाइएगा ये रेसिपी। आप मेरा नाम लीजिएगा, अगर अच्छा लग, लगेगा ये रेसिपी आपको बनाने के बाद तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा जो हम ये रेसिपी बनाए थे। Ruhi All Rounder चैनल का नाम है मेरा, इस पर आप आके कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सो देखिए ये अभी थोड़ा सा पतला पतला सा दिख रहा है ना, थोड़ा देर के बाद ये पूरी तरह से थिकनेस इसमें आ जाएगी, थोड़ा देर के बाद ठंडा होने के बाद। तो अभी इसको हम साइड में करते हैं। अब देखते हैं जेली का क्या हाल है।
तो जेली जम चुका है पूरी तरह से, इसे हम कट कर लेंगे। तो छुरी की मदद से हम इस तरह से छोटा-छोटा पीस में कट करेंगे। अगर आप चाहें तो इसका फ्लेवर चेंज भी कर सकते हैं। अगर चेंज नहीं करना हो, पिस्ता फ्लेवर और स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का भी, सब फ्लेवर का आता है, बाज़ार में मिल जाता है। नॉर्मल सा पाउच के शकल में तीस रुपये का मुश्किल से मिल जाएगा एक पाउच। तो इतना सारा जेली बनके तैयार है। तो देखिए हम ये जेली को डायरेक्ट डाल देंगे अपना जो sabudana ka faluda बनाए हैं इसमें। ये डालने से इसमें हम जेली में चीनी नहीं डाले हैं। आपको अगर चीनी पसंद है जेली के साथ तो आप थोड़ा सा उबालने के ही टाइम पे थोड़ा सा चीनी डाल सकते हैं। तो देखिए हम चीनी बिल्कुल नहीं डाले हैं। अब हम इसको रख देंगे फ्रीज़र में ठंडा होने के लिए और हम आइस के साथ इसे अब करेंगे इंजॉय। सो आप लोग मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। सो देख सकते हैं ये मेरा जो Faaluda है बिल्कुल तैयार है इंजॉय करने के लिए। तो हम इसमें सब ग्लास में सर्व कर चुके हैं। इसमें हम डाल दिए आइस। ये फर्स्ट गर्मी का एहसास हुआ है, गर्मी का मौसम आ चुका है, तो हम इस तरह का रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर चुके हैं। आप लोग मेरे रेसिपी इसी तरह का देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है, सो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं फिर से इसी तरह का न्यू न्यू recipe के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय, अल्लाह हाफिज़।